आपने इस video पर click किया हैं क्यूंकि आप share market के बार में इसके सीखना चाहते हैं एक ही request करूंगा वीडियो शुरूँने से पेले कि मैंने सब कुछ explain किया है, share होते क्या है से लेके share कैसे खरीदे जाते हैं सब कुछ live करके दिखाया है अगर आप complete knowledge लेना चाहते हो तो इस वीडियो को last तक देखना वरना तब आके देखना जब आपके पास time हो क्योंकि ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है तो चली चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं हाई दोस्तों कैसे आप सब मैं अप्रवीन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपनी चैनल पर दोस्तों आप इसे बहुत सारे लोग shares में invest करना चाहते हैं shared market से पैसा कमाना चाहते हैं बट उन लोगों को नहीं पता कैसे shares को buy किया जाता है कैसे shares को sell किया जाता है even बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको यही पता ही यह share होते क्या है उनको definition भी नहीं पता shares की तो दोस्तों आज का यह जो वीडियो है ना वो आप लोगों को सारी information देने वाला है कि share होते क्या है, share market क्या है, share market में कैसे पैसा लगाना है share market में पैसा लगाने के लिए क्या-क्या requirement होती है इसके लावा बहुत सारे लोगों का ये भी मित होता है कि share market में तो वही पैसा लगा सकता है जिसके बाद लाखो रुपे हो दोस्तो ऐसा बिल्कुल नहीं है आप 500 रुपे से यहाँ पे ट्रेडिंग अपनी शुरू कर सकते है तो जो main चीज है वो ये है कि आपको share की proper knowledge होनी चाहिए share market की उसके बाद आपको अगर ये knowledge हो जाएगी न तो आप अपने पैसे को बढ़ा सकते हो धीरे-दीरे हाथो हाथ, राथो राथ, कहीं भी पैसा नहीं बढ़ता बट यहाँ पे अगर आपको सही knowledge के साथ आते हो सही mindset के साथ आते हो तो आप अच्छे पैसे यहाँ पे बना सकते हो तो share market की complete information के लिए दोस्तो वी video last तक देखना क्योंकि मैं सारी चीजे आप लोगों को live करके बताऊंगा सिर्फ यहाँ पे मैं आप लोगों को theory बता के नहीं जाने वाला live चीजे होंगी, मैं आपको account बना के भी तिखाऊंगा कैसे shares को खरीदा जाता है क्या क्या चीजी ध्यान में रखी जाती है क्या क्या चीजों के requirement है सभी चीजे आपको एक ही video में पता लग जाएगी बट उससे पहले अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को subscribe करो दोस्तो बेल आकन को प्रेस करो ताकि जब भी मैं नई videos आप लोगों के लिए लेकिया हूँ आपके पास सबसे पहले पहुच जा है तो यहाँ पे शुरू करते हैं दोस्तो वीडियो को सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ shares होते क्या है आप में से बहुत सारे लोगों को शायद ये चीज़ पता होगी तो जो नीचे time देख रहा है जहाँ पे मैंने live जो है सारी चीज़े करना शुरू किया है आप उस time पे जा सकते हैं और यहाँ से जो है वीडियो को resume कर सकते हैं देखना क्योंकि अगर आप लोगों को basic पता है तो ये सारी चीज़े देखना आप लोगों के लिए सही नहीं है जिनको बिल्कुल नहीं पता वो अभी वीडियो को देखते रहे तो मैं आप लोगों को दोस्तों shares के बारे बता रहा था shares का मतलब होता है कि यहाँ पे अगर आप किसी company का share खरीदते हो तो आप उस company का एक हिस्सा खरीद लोगे अभी जब भी वो company profit में जाएगी आपको profit होगा जब भी company loss में जाएगी आपको loss होगा अब company shares को क्यों issue करती है यह आपके दिमाग में question होगा देखो यह share को company तब issue करती है जब company को पैसो की requirement होती है so let's say मेरी company को पैसो की requirement है मैंने एक नई company खोली अब मुझे मान लोग 50,000 रुपे की requirement है example ले रहा हूँ तो मैंने यहाँ पे क्या किया मैंने यहाँ पे 100 shares जो है 500 रुपे के issue कर दिया market में अब उन 100 shares को अगर लोग खरीदते हैं 500 रुपे में तो मेरे पास तो 50,000 रुपे आ गए ना मेरा काम तो बन गया अब कहने का मतलब है कि उन लोगों ने मेरी company का एक हिस्सा जो है खरीद लिया अब यहाँ पे मेरी company अगर profit करेगी तो मुझे उनको profit बाटना पड़ेगा क्योंकि मेरी company में जो भी पैसा लगा है वो मेरा पैसा नहीं है अभी आपके दिमाग में question होगा कि लोग अपनी companies को share market में कैसे list करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आता है initial public offering IPO के द्वारा जब कोई नही company list होती है तो वो IPO के द्वारा होती है यहाँ पे आपको कुछ documents वगरा जो है required होते हैं वो provide कराने होते हैं उसके बाद जो है सारी जाच परताल की जाती है कि आपकी company क्या कर रही है, कैसे perform कर रही है, कहां कैसे registered है, कितने लोग काम कर रहे है वो सारी जब चीज़े पूरी हो जाती है तो आपकी company यहाँ पर list हो जाती है अगैन यह एक detail process होता है, कभी आप मुझे बताएंगे कि एक पूरा detail में वीडियो बनाओ कि अपनी company को कैसे list किया जाता है, तो मैं उस पर वीडियो बना दूँगा बट अभी फिलाल के लिए आप इतना जान लो कि IPO से जो है कोई नई company list होती है share market में, अब share market क्या होता है, share तो आप समझ गए कि किसी company का हिस्सा खरीदना है या फिर जब भी किसी company को require होता है पैसो का तो वो share issue करते है और लोग खरीदते है तो उसको share कहते है, share market वो जगा होती है दोस्तों, जहां पे share जो है खरीदे और बेचे जाते है आप लोगोंने BSE का नाम बहुत सुना होगा नियूज में, Bombay Stock Exchange National Stock Exchange, NSE का नाम सुना होगा या फिर आप लोगोंने इनका नाम नहीं सुना तो आपने Sensex और Nifty का नाम तो सुना होगा अब यह क्या चीज़े हैं, तो कोई यह stock exchanges है, stock exchange है share market कहलो जहाँ पे कहने का point है कि यहाँ पे share shares जो है बेचे जाते है, खरीदे जाते है एक regulation के सासर, यहाँ पे कुछ companies है जो कि listed है, उन stock exchange में शामिल है अगर मैं बात करूँ Bombay Stock Exchange की तो करीबन 5000 से ज़्यादा companies जो है Bombay Stock Exchange में लिस्टेड है और अगर मैं बात करूँ NSE यानि कि National Stock Exchange की तो यहाँ पे करीबन 1500 से ज़्यादा companies जो है listed है NSE में NSE और BSE दोनों ही जो है Bombay में है, तो यह भी एक बहुत बड़ा कारण है जिससे हम Bombay को यानि कि Mumbai को Financial Capital कहते है इंडिया की, तो अब दोस्तों point आता है Sensex और Nifty का देखो यार Sensex जो है वो BSE का इंडेक्स है, Nifty जो है वो यहाँ पे NSE का इंडेक्स है, इंडेक्स क्या होता है, दोस्तों आप इसको इस तरीके से देख सकते हो कि यहाँ पे Bombay Stock Exchange ना, Top 30 Companies को लिस्ट करती है, Top 30 वो Companies जो कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा वैपार कर रही है, वैसे ही NSE जो है Top 50 Company को लिस्ट करती है, जो कि उनकी सबसे ज़्यादा काम कर रही है उनके Stock Exchange में, अभी वो Top 30 Company के Shares जब उपर जाते हैं, तो हम ऐसा नहीं हम ऐसे कहते हैं, हम ऐसे कहते हैं कि यहाँ पे Sensex उपर जला गया, क्योंकि वो Top 30 Companies की जो Shares है, उनके Price बढ़ रहे हैं, अभी बढ़ते और घटते क्या हैं, उस पे बात करेंगे, वैसे ही NSE में दोस्तों, जब यहाँ पे Top 50 Companies जो Select होती है, वो उपर जाती है, मतलब उनके Price बढ़ रहे होते हैं, तो यहाँ पे Nifty के Points उपर चले जाते हैं, तो जब भी अभी आप सुनोगे कि Sensex उपर चला गया, Nifty उपर चला गया, तो अब आप समझ जाना कि यहाँ पे हमारा Share Market अच्छा काम कर रहे है, जब भी Points उपर जाते हैं, इसका मतलब है Shares की Value उपर जा र होती है, यह बेसिकली जादा तर Cases में ऐसा माना गया है, कि Depend करता है Profit पे Company के, अगर Company अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो यहाँ पे उसकी Shares की Value बढ़ेगी, मतलब यहाँ पे मानलो, मेरी Company के आप लोगों ने Share खरीदे, मेरी Company Profit में गई है, तो अभी मैं वो सारा Profit ज था, अब उसकी Value 500 से बढ़के, let's say 550 हो गई, तो मेरे Share की Value उपर हो गई ना, मेरे Company की Shares की, जब मेरे Company की Shares की Value उपर होगी, तो आपको भी Profit होगा, क्योंकि आपने उसमें पैसा लगा है, तो उसको इस तरीके सा आप देख सकते हो, कि जब भी Shares की Value उपर जाती है, तो Profit में जा रही है, सारी Companies, और यह जो Top 50 Companies, यह Top 30 Companies, BSE और Ransom में Select होती है, दोस्तों, वो Market Capitalization के हिसाब से होती है, मतलब किस Company में कितना ज्यादा पैसा लगा है, कौन सी Company, Top की Company है, उस हिसाब से यहाँ पर वो Top 30 और Top 50 Companies को Select किया जाता है, एक ही Company, मतलब एक ही Category की नहीं होती, अलग-अलग Categories की Companies होती है, जिससे Bombay Stock Exchange और National Stock Exchange यह पता लगा देती है, कि Overall Market कैसा चल रहा है, अभी 5000 Companies है, यहाँ पे 1500 ज्यादा Companies है, तो सब का Share कैसे पता लगाया जाए, कैसे पता लगाया जाए, कि यहाँ पे कौन-कौन से सेक्टर अच्छा काम कर रहे हैं, यह बहुत म आपको सभी वीडियो में मिली जाएगा इंटरनेट पे, अब बात करते हैं, इस Shares को Buy or Sell कैसे किया जाता है, लाइव में भी आप लोगों को करके दिखाऊंगा, तो जब आप यहाँ पे Shares को Buy करते हैं, तो ऐसे ही जाके Buy नहीं कर लेते हैं, यहाँ पे कोई Pen Paper खरीदने ज करते हैं, तो आपको अपना यहाँ पे एक DMAT अकाउंट चाहिए होता है, ट्रेडिंग अकाउंट चाहिए होता है, आधार कार्ड चाहिए होता है, पैन कार्ड चाहिए होता है, इसके लाव आपको अपनी फोटो चाहिए होगी, आपको अपना यहाँ पे Signature चाहिए होगा, साथ इसाथ सबसे important चीज़ आपको एक broker चाहिए होगा जिसकी मदस से आप यहाँ पे shares को buy कर सकते हो दोस्तो broker बहुत जरूरी है जब आप share buy करना चाहते हो ऐसे ही आप share नहीं buy कर सकते किसी से broker जो होता है एक individual हो सकता है एक online company हो सकती है तो उससे जो है आप यहाँ पे shares को buy और sell कर सकते हो अब बात करते है कौन सा broker यहाँ पे choose करे देखो जैसे मैंने बदायागी broker कोई online company वगरा भी हो सकती है तो आज की rate में ज़्यादा तर लोग shares को online buy करना पसंद करते है क्योंकि online बहुत easy है वो अपने mobile से सारी चीज़े track कर लेते है बेज देते है खरीद देते है तो बहुत असान होगा है mobile phone से आप सारी चीज़े कर सकते हो easily तो इसलिए मैं कहा रहा हूँ market में बहुत सारी companies है जो आपको share buy और sell करने का मौका देती है बट मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में India Bulls Shub जो एक app launch होई है India Bulls के तरफ से India Bulls बहुत बड़ी company है आप लोगों को पता होगा India Bulls Shub एक app है India Bulls के तरफ से India Bulls Venture के तरफ से जहाँ पे आप जो है shares को buy और sell कर सकते हो अब आप लोगों के निमाग में question होगा कि मैंने India Bulls Shub कोई क्यों choose के क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को 30 दिन के लिए सब चीज़े फ्री में मिल जाएगी फ्री में मिलने का sense है कि जब भी आप share खरीते हो तो एक brokerage fee से आप लोगों को देनी पड़ती है जितनी भी market में apps है उसमें सभी में आपकी brokerage लगती है जो कि आपको pay करना पड़ता है जो आप shares को buy करते हो या फिर sell करते हो DMAT account होता है जहाँ पे आपके shares जो है store होते है trading account वो होता है जहाँ पे आप अपने shares को sell और buy कर सकते हो अभी यहाँ पे किस तरीके से बनाया जाता है उसके लिए मैं आप लोगों को India Bulls Shub की app पे लेके चलता हूँ मैं आप लोगों को live बता देता हूँ यह सारा process कैसे होता है इसके लाबा इस app का link भी आपको नीचे description box में मिल जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद आप जो है India Bulls Shub की app पे जाओ और अपना account बनाना शुरू करके trading करना शुरू कर सकते हो तो दोस्तों मैं आप लोगों को live दिखाने से पहले कुछ चीज़े बता देता हूँ India Bulls Shub app के बारे में जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है जैसे कि India Bulls Shub app आप लोगों को Google Play Store और App Store दोनों पे मिल जाएगा Android और iPhone users दोनों के लिए है अब दोस्तों यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताता है कि फ्री में आपको 30 days के लिए यहाँ पे brokerage fees वगरा माफ हो जाती है तो यह कुछ highlight है जो कि मैं आप लोगों को बताना जाता हूँ जैसे कि आप देख सकते है जब आप यहाँ पे अपना account बनाएंगे India Bulls Shub app पे तो यहाँ पे जब आप DMAT और trading account दोनों बन जाएगा अभी आप लोगों को मैं दिखा दूँगा तो यहाँ पे आपकी 0% brokerage fee लगेगी equity F&O और currency पे 37% brokerage fee है अगर आप delivery और intraday करते हैं delivery का मतलब है जब आप share खरीत के रख देते हैं लंबे समय तक intraday का मतलब है जब आप share खरीते हैं और उसी दिन जो है उस share को base देते हैं 37% interest है आपका margin trading पे अभी मैं आप लोगों को बता दूँगा क्या होता है और दिन में आप unlimited trading कर सकते हैं free call and trade है और transparent fee structure है यह आपको 30 दिन के लिए बिलकुल free मिल रहा है इसलिए मैंने आप लोगों को इस app के बारे में बता है अब मैं आप लोगों को इनके plans बता देता हूँ after 30 days क्या होगा तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि 30 दिन के बाद आपको कुछ plan चूज करने पड़ेंगे 1000, 2000, 3000, 5000 से लेके 1,00,000 रुपे महिना तक का plan है और अगर आप यह plan नहीं चूज करना चाहते तो आप यहाँ पे आपकी वो कुछ चूज करके देख सकते हैं आपको सही लगता है तो आप plan चूज करें नहीं सही लगता है आपको लगता है कि आप इतनी ट्रेडिंग नहीं करते हैं तो आप यहाँ पे इनका जो है बाकी जो brokerage fee वाला plan चूज कर सकते हैं आपकी सिर्फ ब्रोकरेज लगेगी कोई यहाँ पर आपको monthly fee देने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब यहाँ पर जो बाकी companies है दोस्तों उनसे compare करके देख लेते हैं यहाँ पर सिर्फ इंडिया बुल्शुप भी नहीं है, SDFC security है, angel broking है, 0-12 है, 5 पैसा है तो यहाँ पर जब आप compare करोगे तो आप यह पाऊगे कि इंडिया बुल्शुप की अगर आप plans को buy करते हो तो आपको सस्ता पड़ता है क्योंकि आपको 1000 उपे monthly देना है और आपकी यहाँ पर सारी brokerage fees 0 हो जाती है आप unlimited trade कर सकते हो, बाकी जगाओं पर यहाँ पर आप जब भी share को buy करते हो, sell करते हो तो वहाँ पर आपको brokerage fees वगरा देनी पड़ती है और यहाँ पर कुछ limits वगरा होती है जो कि यहाँ पर आप लोगों को दिखाया गया है, अगर आप ज़्यादा जानकारी के लिए देखना जाते हो, तो एक बार यहाँ पर वीडियो को रोक के यह जो slide है वो पढ़ ले रहा है तो चलिए दोस्तो मैं आप लोगों को account बना के दिखा देता हूँ जो भी नंबर पर आया है, उसको continue करने के बाद दोस्तो आपको अपना bank card का नंबर डालना है, अपने date of birth डालनी है, date of birth डालने के बाद दोस्तो next हो जाएगा और account permission मांगेगा, उसके बाद आप जो है future run option पर आ जाओगे, future run option नहीं कि अगर आपको बल में यह भाई करना है तो आप future option पर क्लिक करें, 1000 रुपे वाले plan पर ना करें, उसके बाद equity plan पर आप लोगों को दिखाएगा, जैसे कि मन बता था कि यहां पर बहुत सारे plans है, तो पहले में निकले सारे plans free है, तो यहां पर मैंने 2000 रुपे चूस कर लिया है, और आप देखेंगे first month के लिए सब कुछ यहां पर निल दिखा रहा है, सिर्फ 500 रुपे चार सिखा रहा है, क्योंकि future run option पी मैंने सिलेक किया, इसलिए 1000 रुपे और दिखा रहा है, अगर आप नहीं करना चाहिए, तो मत करें, उसके बाद दोस्तों आप लोगोंने payment कर दे दी है, credit card, debit card किसे से भी कर सकते है, उसके बाद आप दोस्तों personal information पे move कर जाएंगे, इस page पे, यहां पे आपको अपनी personal information डाल दी है, डालने के बाद दोस्तों next कर देना, next करने के बाद दोस्तों आप जो है, इस page पे आजाओगे, यहां पे आपको documents को upload करना है, आपकी photo, आपका signature, financial proof, राइट, आपकी photo और signature mobile से भी upload कर सकते हैं, उन सब चीजों को upload करने के बाद agree पे click करना है, आप इस page पे आजाओगे, यहां पे दोस्तों आपको जितनी भी आपने information डाली थी, वो सारी चीज़े दिखाएगा, एक बाद review कर लेना, review करने के बाद next कर देना, दोस्तों, next करने के बाद दोस्तों, आप जो है NSDL के website पे move कर जाओगे, यहां पे आपको अपना अधार कार्ट डालना है, OTP आएगा, उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने नेक्स्ट करते ना है, continue पे click करना है, इस तरह के से आपका DMAT or trading account तयार हो जाएगा, उसके बाद आपके number पे, और आपके email ID पे, user ID बेजेंगे, इसको दोस्तों आप लोगों ने डाल के यहां पे enter हो जाना है, इस तरह के से आपका account बन जाएगा, उसके बाद आप इस तरह के से दोस्तों आप पे आजाओगे, यहां पे आप देख सकते हो, Nifty और BSC सारे जो companies के shares आप भाई कर सकते हो, मैं आप लोगों को बहुत सारे टूल्स वगरा भी मिल जाएंगे, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, कि आप जो है एक share की price पहले क्या रही है, उस share के बार में क्या news आ रही है, उसके fundamentals क्या है, यह सारी चीज़े आप लोग देख सकते हो, जिससे आपको मदद मिलेगी, एक decision लेने में कि आपक आप लोगों को दिखा रहो हूँ, जैसे कि आप लेख सकते है, इसकी क्या value रही थी पहले, इसकी सारे जो market tools है, वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, आपको यहां पर देख सकते हैं, मानलो मुझे यहाँ पर State Bank of India का share आपके रहा है, जिस भी company का रहा है करना आप इस तरह आप लोगों को दिखा देगा तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए किसी भी शेयर को बाई करने के लिए बाई पर क्लिक कर देना है आप देख लेंगे स्टेट बैंक और इंडिया के शेयर इस तरह की से बाई ओडर आ जाएगा उसके बाद दोस्तों आप से कुछ ऑप्शन पूछेगा इंट्रादे डिलिवरी मार्जिन ये सारी चीज़े तो इंट्रादे तो मैंने आप लोगों को बताया कि सेम डे बाई सेम डे सेल होता है डि जिससे आप जो जानकारी डीडेल में ले सकते हैं जब आप अकाउंट बनाएंगे तभी उनका कॉल आजाएगा आपके बास कि आपको अगर कोई तिकत परिशानी हो रही है तो आपको सारी चीज़े क्लियर कर देंगे तो इस तरह की दोस्तों सारा प्रोसेस काम करता है शे आप आप के लिए best हो सकती है क्योंकि जिन plans के साथ जो जो offers आप लोगों को मिल रहे हैं वही services अगर आप किसी और अप में use करोगे तो आपको बहुत सारे पैसे देने पड़ सकते हैं बट यहाँ पे आपको ये free में मिल रहा है बाकी जहां तक बात रहे इंटरफेस वगरा आप की तो इंटरफेस वगरा सभी आप में almost सही होता है सानी कहा था कि इंडिया बूल शोब आप में बहुत अच्छा है बाकी आप भी आपको easy interface वगरा security वगरा दे रहे हैं बाकी जो 30 days का trial मुझे अच्छा लगा और इनका subscription plan उन लोगों के लिए बहुत अच्छा लगा 30 दिन का free trial तो आप लोगों को मिली रहा है बाकी जापका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा आप जाके download करके यहाँ पे trading करना शुरू कर सकते हैं तो दोस्तों लास्ट में वीडियो को sum up करते वे यही कहना चाहूंगा यहाँ पे शुरू करो चीजों को जैसा कि मैंने बत किया जाएगा एक बार इन्हों share को buy करें जिससे आपको experience होगा तो इसी के साथ इस वीडियो को यही कहतम करेंगे उमीद करता हूँ आप लोगों के सारी queries जो है solve हो गई होगी अगर फिर भी कोई question बचा है आप लोगों कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे comment section भी लिखके वीडियो पसंद कर खूज जाए तो जाधा से जाधा दा लोगों को और हम पर फॉफिट हो सकाने तो मैं इस वीडियो को हेगता हूं जल्दे ध़िया वी और आप लोगों मुलाकात करता हूं तब तक TU.